भारत को आज यानी 20 अक्टूबर को उसकी पहली हाई स्पीड ट्रेन मिल चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश की पहली high speed train Namo Bharat को हरी झंडी दिखाकर उद्घाटन कर दिया है। इस मौके पर उनके साथ उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ भी मौजूद थे।
500 रेलवे स्टेशन के पुनरुद्धार का कार्य जिस गति के साथ चला है, आज वह भी भारत देख रहा है। वंदे भारत ट्रेन ने एक नए भारत का दर्शन कराया है और आज देश की पहली नमो भारत उत्तर प्रदेश को देने के लिए और उसका शुभारंभ करने के लिए आप अपनी व्यस्तता के बावजूद।
नमो भारत रैपिडेक्स ट्रेन के उद्घाटन से नए भारत के सपने को साकार करने की ओर एक और कदम आगे बढ़ा दिया गया है। इसके साथ ही PM Modi ने RRTS कनेक्ट ऐप को भी लॉन्च कर दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने RRTS कॉरिडोर के पहले भाग साहिबाबाद से दुहाई डिपो तक नमो भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर उद्घाटन किया। साहिबाबाद रैपिडेक्स स्टेशन जनसभा स्थल के आसपास वाले इलाके में भारी पुलिस बल तैनात कर दी गई है। इसके साथ ही हाई राइज सोसाइटियों, मकानों की छतों पर पुलिस की ड्यूटी भी लगा दी गई है। rapidx train को हरी झंडी दिखाने के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने इस ट्रेन की टिकट लेकर इसका सफर किया। उनके साथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और एनसीईआरटी के अधिकारी भी ट्रेन में सफर कर रहे थे। इसके बाद वसुंधरा में PM Modi ने बड़ी जनसभा को भी संबोधित किया है।
आज पूरे देश के लिए एक ऐतिहासिक क्षण है। आज भारत की पहली रैपिड रेल सेवा नमो भारत ट्रेन राष्ट्र को समर्पित हो रही है, आरंभ हुई है।
बात करें इस ट्रेन की तो ये ट्रेन अधिकतम 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ेगी। पहले चरण में इस रूट पर सिर्फ पाँच स्टेशन ही होंगे, जिनमें साहिबाबाद, ghaziabad, गुलधर, दुहाई और दुहाई डिपो शामिल है। इस ट्रेन का दूसरा फेज मार्च 2024 तक पूरा होगा। दूसरे चरण में इसका संचालन साहिबाबाद से Meerut के बीच शुरू हो जाएगा और तीसरा और अंतिम चरण Meerut के मोदीपुरम से Delhi के सराय काले खां तक होगा। इस फेज का काम 2025 तक रखा गया है। बयासी किलोमीटर लंबे इस प्रोजेक्ट के जून 2025 तक पूरे हो जाने की उम्मीद है।
वास टोक्यो में अपनी नौकरी शुरू की, उस समय मैं सोचता था कि क्या भारत कभी टोक्यो जैसे शहरों के मेट्रो सिस्टम की बराबरी कर पाएगा। मेट्रो निर्माण कार्यों में अन्य देश हमसे काफी आगे थे, लेकिन अब हमने केवल उनके बराबर ही नहीं पहुंचे, बल्कि हम जल्द ही उनसे आगे निकलेंगे।
फिलहाल उद्घाटन स्थल पर यातायात पुलिसकर्मी वाहन के पास देखकर पार्किंग में प्रवेश दे रहे हैं। आसपास के घरों में रहने वाले लोगों को छत और बालकनी में आने की अनुमति नहीं है। बम निरोधक दस्ता, डॉग स्क्वाड पूरे कार्यक्रम स्थल की सुबह से ही जांच करने में जुटा हुआ है। खुफिया विभाग आसपास की गतिविधियां पर नजर बनाए हुए है।